सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel success Rojgar में। दोस्तों बात करेंगे बिहार के सभी ब्लॉक या जिला या पंचायतों में छप्पर फाड़ भर्ती शुरू हो चुकी है और जो कि यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है, बिहार वालों कान खोलकर सुन लो, क्योंकि मौका है आप सभी लोगों के लिए कि तीन तरह के पोस्ट यहाँ पे बताया गया है। नंबर वन में जिला समन्वयक या Supervisor यानी डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर या Supervisor किया है, जिसमें बीस हज़ार से लेकर चौबीस हज़ार तक पर मंथ सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे। और दूसरा जो पोस्ट यहाँ पे देख सकते हैं ब्लॉक मित्र है, जिसके लिए आपको पंद्रह हज़ार से लेकर अठारह हज़ार तक पर मंथ सैलरी दिए जाएंगे। और तीसरा जो पोस्ट है सहायक ब्लॉक मित्र, जिसके लिए आपको बता दें तो बारह हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार तक सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे, जिसमें दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन पास पे ये भर्ती निकाली गई है। तो इस भर्ती से रिलेटेड सभी जानकारी देंगे और साथ ही साथ इसमें यह भी बताएंगे कि किस तरीके से चयन लिया जाएगा और साथ ही साथ इस भर्ती से जुड़ी सभी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। यहाँ पे सबसे पहले चलेंगे इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है उस पर, इसके बाद इसके ऑफिशियल एक और नोटिस जारी किया गया है उसके बारे में भी बताऊंगा और साथ ही साथ इस ब्लॉक मित्र के काम क्या है वो भी बताऊंगा। तो सभी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख लीजिए कि यहाँ पे तीन तरह के जो पोस्ट है, जिसके लिए आपको सैलरी के बारे में मैंने पहले ही बता दिया। और सबसे पहला नंबर जो पोस्ट है जिला समन्वयक या Supervisor, जिसके लिए आपके स्नातक पास होना चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से है तो आप आवेदन दे सकते हैं और मिनिमम आपका इक्कीस से अड़तालीस साल एज लिमिट होना चाहिए। दूसरा जो पोस्ट है ब्लॉक मित्र, जिसके लिए आपको बारहवीं पास होना चाहिए, अट्ठारह से पैंतालीस साल एज लिमिट रखा गया है। तीसरा पोस्ट की बात करें तो दसवीं पास रखा गया, अठारह से पैंतालीस साल एज लिमिट रखा गया है। और इसमें बताया गया उपरोक्त सभी पदों के लिए शैक्षिक योग्यता के साथ उम्मीदवार का कंप्यूटर की बुनियादी जानकारी होना आवश्यक है, जो यहाँ पे साफ स्पष्ट किया गया है। साथ ही साथ अगर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जिला समन्वयक के लिए आपको कार्य क्या-क्या दिए जाएंगे। तो सभी ब्लॉक मित्रों के कार्य के, आ, कार्य को एकत्रित करना व ब्लॉक मित्र की कार्य संबंधी समस्याओं का निवारण करना और नई नई सुविधाओं की जानकारी आदि लोगों तक पहुंचाना एवं संस्थान द्वारा दिए गए कार्य को करना, जो यहाँ पे बताया गया है। और साथ ही साथ दूसरा जो पोस्ट है ब्लॉक मित्र, जिसके लिए आपको ब्लॉक मित्र द्वारा अलग अलग ब्लॉक या तहसील में योजना की जानकारी लोगों को देना एवं उनकी सुविधा अनुसार कार्य करना, जैसे पैन कार्ड बनाना, किसान श्रमिक कार्ड बनाना आदि, इस तरह का काम आपको दिया जाएगा। तीसरा जो पोस्ट है सहायक ब्लॉक मित्र, जिसके लिए आपको सहायक ब्लॉक मित्र का कार्य ब्लॉक मित्र के कार्यों में उसकी सहायता करना होगा, जो यहाँ पे बताया गया है। और इसमें यात्रा भत्ता के बारे में बताया गया कि उम्मीदवार को किसी प्रकार का यात्रा भत्ता देय नहीं होगा, जो यहाँ पे साफ स्पष्ट किया गया है। आयु सीमा की बात करें तो इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस के अनुसार की जाएगी। आरक्षित वर्ग के निम्नानुसार छूट दी जाएगी, जो यहाँ पे सारी चीज़ें के बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको। और इसके ऑफिशियल वेबसाइट जो यहाँ पे दे रखा है यह आप देख सकते हैं। फिलहाल वीडियो में लास्ट तक आप लोग जरूर बने रहिएगा, आपको complete जानकारी इस वैकेंसी से रिगार्डिंग देने वाला हूँ। और साथ ही साथ इसमें सबसे पहले बात करें चयन प्रक्रिया की, इसमें Selection process किस तरीके से होगा, तो नंबर वन में बताया गया है कि एडमिट कार्ड उम्मीदवार को मेरिट के आधार पर भेजे जाएंगे। चयनित सभी उम्मीदवार को साक्षात्कारता के समय अपना एडमिट कार्ड प्रस्तुत करना होगा और अपने शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र व पासपोर्ट आकार के रंगीन फोटो जो रजिस्ट्रेशन करते समय इस्तेमाल किए गए हो के सामने सामान दो पासपोर्ट आकार के रंगीन फोटो साक्षात्कारता के समय अपने साथ लाने होंगे, जो यहाँ पे बताया गया। और दूसरा जो कंडीशन बताया गया है कि अभ्यर्थी को अंतिम रूप से चयनित कर, करने का अधिकार Ayushman institute of skill development education के पास सुरक्षित रहेगा, जो यहाँ पे बताया गया है। अब बात करें इसमें जो सारी चीज़ें के बारे में मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, अगर नहीं देखे हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। और इसके बारे में बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर इसका कुछ भी नहीं हो रहा है, तो मैं इस पर यही चीज़ बताने वाला था कि एक और नोटिफिकेशन जब आएगा तब इसके बारे में आपको अपडेट देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आयुष्मान कौशल विकास शिक्षा संस्थान की तरफ से ये ऑफिशियल नोटिस जो कि जारी किया गया है और इसका ये ऑफिशियल वेबसाइट ये रहा, जो कि अगर बात करें तो इसमें आपको सारी जानकारी कवर किया गया है। जैसे कि मैं इसको आपको बताने वाला हूँ। विज्ञापन संख्या जो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाने जाने हेतु जो बताया गया था, तो इसके ऑनलाइन जो आवेदन की तिथि था दरअसल 18/10/2021 तक ही था पहले, और इसको आपको 30/10/2021 तक जारी किया गया था। लेकिन अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि आवेदन शुल्क जमा करने के पश्चात भी ऑनलाइन आवेदन पूर्ण नहीं किया वह सभी अभ्यर्थी अपना रजिस्ट्रेशन पूर्ण करते हैं और जिन अभ्यर्थियों ने पहले ही अप्लाई कर रखा है उन अभ्यर्थियों को दोबारा आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है, जो यहाँ पे साफ स्पष्ट किया गया है। और आगे जो बताया गया, जब और जैसे इन तिथियों का निर्धारण हो जाता है वैसे ही अभ्यर्थियों को एसएमएस यानी एसएमएस या ईमेल द्वारा सूचना दी जाएगी ताकि वे अपना ई प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सके। यह सूचना Ayushman institute of skill development education की वेबसाइट पे पर भी उपलब्ध होगी। अन्य किसी भी जानकारी के लिए अभ्यर्थी को सलाह दी जाती है कि वे ईमेल आईडी अथवा मोबाइल नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, जो यहाँ पे बताया गया है। तो आपको बता दें, जो भी लोग इसके बारे में जो फॉर्म फिलअप किए थे उसको जानकारी देना चाहेंगे कि ये जो डेट बताया गया है, इस डेट के बाद आपको जो बताया गया है एसएमएस या ईमेल के माध्यम से आपको इसके बारे में आपको जानकारी दिया जाएगा कि आपका ई प्रवेश पत्र कब आ जाएगी, जो यहाँ पे बताया गया है इस प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकेंगे। यह सूचना Ayushman institute of skill development के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी उपलब्ध होगी, जो यहाँ पे बताया गया। और अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। पुनः अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वे नवीनतम अद्वितीय जानकारी के लिए Ayushman institute of skill development education AISDE की वेबसाइट देख सकते हैं, जो यहाँ पे बताया गया है। तो मैंने लगभग सारी जानकारी आपको बता दी और इसके बारे में और भी कुछ जानकारी चाहिए तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। उस पर प्रॉपर आपको एक वीडियो तैयार करके बताया जाएगा कि किस तरीके से आपको इसमें आगे की प्रोसेस होने वाला है। तो I hope, आशा करते हैं सभी जानकारी आपको पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कर दीजिए। हम मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने हमारे साथ।